नमस्कार किसान भाइयों, मैं एस के विश्वकर्मा फिर से हाजिर हूँ हमारे अपने यूट्यूब चैनल में। किसान भाइयों, आज मैं गेहूँ की रिकॉर्ड पैदावार के लिए कौन सी खाद एवं कौन सी स्प्रे का प्रयोग करें, तो बने रहिए हमारे वीडियो में, एक भी जानकारी बगैर मिस करे। जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए हों तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाली घंटी का दबाना ना भूलें। किसान भाइयों, हमारे देश के किसान गेहूँ में अच्छी पैदावार लेने के लिए बुआई के समय और पहली सिंचाई के समय पोषक तत्वों का विशेष ध्यान देते हैं। लेकिन जब गेहूँ की फसल साठ से सत्तर दिन की हो जाती है तो इस समय विशेष ध्यान नहीं देते हैं, जिससे उपज में भारी गिरावट हो जाती है। यदि साठ से सत्तर दिन की अवस्था होने पर गेहूँ की फसल में कुछ अलग से तत्व एवं एनर्जी उपलब्ध करा दिया जाए तो हमारी गेहूँ की फसल बहुत अच्छी पैदावार होगी, जिसमें जिससे उपज में बीस से तीस परसेंट तक की वृद्धि होगी। साठ से सत्तर दिन की अवस्था में कौन सा पोषक तत्व गेहूँ की फसल को दें? जैसे ही गेहूँ की फसल साठ से सत्तर दिन की होती है तो पौधे के तने पर गांठ बनना शुरू हो जाती है। तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, एन पी के बीस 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 वाटर सोलूबल एक पॉइंट पाँच से दो किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से एक सौ साठ सत्तर लीटर पानी में घोल बनवाकर स्प्रे करा सकते हैं और दो किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से यूरिया भी मिला सकते हैं। उसमें जिंक की भी मात्रा उसमें ले सकते हैं। जिंक मोनो तैंतीस प्रतिशत डेढ़ सौ ग्राम प्रति एकड़ की दर से मिलाकर स्प्रे करवा सकते हैं। इन सभी का एक साथ मिलवाकर प्रयोग कर सकते हैं। एन पी के बीस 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 के प्रयोग से गेहूँ की फसल बहुत अच्छी हो जाएगी और बीस से चालीस तक उपज में वृद्धि हो जाएगी, जिससे हमारे गेहूँ में काफ़ी वृद्धि और बढ़ोतरी होगी। तो किसान भाइयों, कैसा लगा हमारा वीडियो? अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।